नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका RANKERS GURUKUL यूट्यूब चैनल पे। जैसे कि आपको मालूम है कि SSC cpo 2023 का रिजल्ट आउट हो चुका है। रिजल्ट में CUT OFF बड़ी जबरदस्त गई है, बवाल CUT OFF गई है जो आज तक अभी तक नहीं गई है। तो मेल और फीमेल की क्या CUT OFF रही और पिछले साल से भी कंपेयर हम करेंगे। पूरी वीडियो को डिटेल में आप देख लीजिएगा, बाकी डिटेल आपको aditya ranjan sir बताएंगे।
जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने परिवार RANKERS GURUKUL यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्त, जैसे जैसे साल बढ़ता चला जा रहा है, 2020 के बाद 21, 21 के बाद 22, 22 के बाद 23, वैसे वैसे CUT OFF में उसी तरीके से इजाफा होता जा रहा है। जैसे महंगाई बढ़ती है ना, तो ऐसे CUT OFF भी मेरे भाई उसी तरीके से बढ़ रही है और ये CUT OFF का बढ़ना कहीं ना कहीं बच्चों का हौसला तोड़ रहा है, ठीक है। अब उसके पीछे के का क्या क्या कारण हो सकते हैं, क्या नहीं हो सकते हैं, वो सारी आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा। इसलिए वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखें और अपनी जो भी भावना है वो कमेंट बॉक्स में व्यक्त करें यहाँ पे। तो आइए अभी हम देखते हैं, ये हमारा SSC cpo 2023 का प्री का CUT OFF आया हुआ है अभी, और पेपर अभी कुछ दिन पहले हुआ था। और उसके बाद यहाँ CUT OFF आप देख सकते हैं, जो CUT OFF गया है लिस्ट वन यानी फीमेल का, वो CUT OFF कुल मिलाकर मेरे भाई 143 गया है। और उस 143 CUT OFF पर चार सौ पैंसठ महिलाएं जो हैं यहाँ पर, मतलब जो महिलाएं नहीं कह सकते हम यहाँ पे फीमेल कैंडिडेट में गर्ल्स कह सकते हैं, तो यहाँ पर वो जो है इतने अभी सेलेक्ट मतलब एक तरीके से हैं, इस CUT OFF को पार किए हुए हैं। उस तरीके से ओबीसी का CUT OFF एक सौ सैंतीस है, एसटी हो गया एक सौ नौ और एससी हो गया हमारा एक सौ पंद्रह। कुल मिलाकर छब्बीस सौ सात कैंडिडेट जो है वो हमारे अवेलेबल हैं। उसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पर तो मेल का जो CUT OFF गया हुआ है वो यूआर में, यूआर कैटेगरी में एक सौ अड़तीस गया है। उसके बाद यहाँ पर ओबीसी कैटेगरी में एक सौ इकतीस गया है और दोस्त यहाँ पर एससी और एसटी में एक सौ दस और एक सौ नौ गया है। यहाँ पर टोटल अट्ठाईस हजार छह सौ तैंतीस कैंडिडेट को लिया गया है। अब आप बोलोगे सर CUT OFF इतना ज्यादा क्यों गया, तो थोड़ा सा मैं दो हज़ार बाईस का आपको एक बार CUT OFF दिखा रहा हूं और उसके बाद कंपेयर कराऊंगा ताकि आपको बहुत मजा आएगा और आप चीजों को समझ पाओगे। तो दो हज़ार बाईस में हम थोड़ा हम आपको लेकर चलते हैं और दो हज़ार बाईस की थोड़ी सी कहानी हम आपको समझाते हैं। ये हमारा दो हज़ार बाईस का कहानी है। दो हज़ार बाईस में क्या हुआ था वो समझो। दो हज़ार बाईस में SSC cpo का मेल का जो CUT OFF गया हुआ था दोस्त यहाँ पर, वो जनरल कैटेगरी में एक सौ पंद्रह था और यहाँ पर फीमेल कैटेगरी का मेरे भाई जो था वो यहाँ पर कितना था तो एक सौ छब्बीस था। और इस बार ये एक सौ छब्बीस से एक सौ तैंतालीस के आसपास में मेरा चला गया है। रीजन यहाँ पर क्या है, थोड़ा सा आप इस टेबल को समझिए। टेबल हमने आपको समझाने के लिए बनाया है। अगर हम बात करें मेल और फीमेल को लेकर तो एक तरफ मैंने CUT OFF रखा है, दूसरी तरफ मैंने वैकेंसी रखा है और यहाँ पर साल मैंने रखा है। तो मेल में अगर दो हज़ार बाईस में देखेंगे तो दो हज़ार बाईस में चार हज़ार के करीब में वैकेंसी थी और दो हज़ार तेईस में सत्रह सौ चौदह के करीब में वैकेंसी है। इसी वजह से वैकेंसी ज़्यादा थी तो CUT OFF हमारी एक सौ छब्बीस दशमलव दो नौ है और यहाँ वैकेंसी लगभग आधे से भी कम है, इसीलिए यहाँ पर CUT OFF जो है वो थोड़ा सा ज़्यादा बढ़ चुका है यहाँ पे। उसी तरीके से अगर फीमेल की हम बात करेंगे तो दो हज़ार बाईस में जो वैकेंसी था वो दो सौ इक्यासी था और दो हज़ार तेईस में जो वैकेंसी है वो हमारा एक सौ इकहत्तर है। इसीलिए यहाँ पर जो CUT OFF था वो एक सौ पंद्रह था और यहाँ पर जो CUT OFF है वो एक सौ तैंतालीस है।
अब आप लोग को लग रहा होगा क्या तैयारी छोड़ देनी चाहिए, क्या यहाँ पर पढ़ाई लिखाई छोड़ देनी चाहिए, कोई तो मतलब ही नहीं बनता है, कितना भी तैयारी कर लो CUT OFF तो सातवां आसमान छू रहा है। भाई तैयारी मत छोड़ो, तैयारी तो करो, सरकार को बोलो कि वो वैकेंसी बढ़ाए। अगर वो यहाँ पर भिखमंगे की तरह वैकेंसी देना शुरू कर देगी, चार हजार के जगह पे सत्रह सौ, सत्रह जगह के कल के दिन सात सौ, सात जगह जगह पे कल के दिन सत्तर वैकेंसी, और पता चले एक दिन पचास वैकेंसी पर मामला खत्म, तो भैया CUT OFF तो सातवां आसमान छुएगा ही छुएगा। जब वैकेंसी थोड़ी अच्छी रहती है यहाँ पे तो CUT OFF नॉर्मल रहता है, नॉर्मल रहता है तो एक आम बच्चा भी अगर हौसला रखता है मन में, तैयारी करेंगे तो हमारा सिलेक्शन हो जाएगा। लेकिन जिस तरीके से CUT OFF जा रहा है ना, मन पहले ही टूट जाता है, क्या तैयारी करे यार, छोड़ यार, कुछ नहीं रखा इसमें। फिर कुछ महीने के बाद वापस से याद आता है यार हमारे पास तो कुछ है भी नहीं, ना कोई ऐसा साधन है कि जिससे हम कुछ और कर सकते हैं, करे तो क्या करे वाली स्थिति हो जाती है। तो चलो फिर से सरकारी नौकरी की तैयारी करते हैं। तो यहाँ पर सरकार को थोड़ी सी बात यहाँ ध्यान देने की आवश्यकता है कि जब चुनाव आता है तो यहाँ वैकेंसी बढ़ा दी जाती है, चुनाव खत्म हो जाता है तो मतलब ही नहीं है, ऐसा ना करो। थोड़ा सा वैकेंसी के कारण यहाँ जो CUT OFF का खेल खेल रहे हैं, यहाँ थोड़ी वैकेंसी बढ़ाने की आवश्यकता है। सरकारी चीज़ें हैं यहाँ पर, अगर हम चाहें तो थोड़ा सा जो है इस बात पर सरकार की नज़र डाल सकते हैं कि वैकेंसी के कम होने के कारण CUT OFF इतना ज़्यादा बढ़ रहा है, तो थोड़ा वैकेंसी को बढ़ाने की आवश्यकता है हर डिपार्टमेंट में। आज आप सीएचएसएल में देखो तो कहाँ दस दस हज़ार की वैकेंसी आती थी, अब वो चंद हज़ारों पे आके सिमट के रह गई है। बैंक तो एक तरीके से खत्म होने के कगार पर है, यूँ समझ लीजिए, ठीक है। बहुत कम लोगों का इंटरेस्ट रह गया, तो अगर यही स्थिति रही तो लोगों का सरकारी नौकरी से विश्वास उठ जाएगा और हर कोई अपना अपना कोई ना कोई काम में मेरे भाई भरोसा दिखाना शुरू कर देगा, ठीक है। तो इस पर मुझे लगता है कि सरकार को ध्यान देने की आवश्यकता है। और बाकी बच्चों आप लोगों को बोलूंगा कि जिनका हो गया मेरे भाई सिलेक्शन यहाँ पर, वो तो फिजिकल की और आगे मेंस की तैयारी में लग जाओ, और जिनका नहीं हुआ हिम्मत मत हारना मेरे दोस्त, यहाँ पे सरकारें बदलते वक्त नहीं लगती है। यहाँ पर अगर आपकी तैयारी अच्छी है, एक बार भी वैकेंसी अगर अच्छी आ गई तो आपका सिलेक्शन ज़रूर होगा, तो अपना हिम्मत मत हारिए। यही मेरे भाई थोड़ा सा आप कह लीजिए माया जाल है या मोह जाल है या जो भी कह लीजिए यहाँ पर, ठीक है, इसी में आपको अपना फतेह जो है वो हासिल करना और अपने आप को आगे बढ़ाना है। बढ़िया से तैयारी करते रहिए, आगे बढ़ते रहिए, निरंतर प्रयास करते रहिए। जो यूट्यूब पर हम आपको सीरीज करा रहे हैं उसको अच्छे तरीके से फॉलो करते रहिए और RANKERS GURUKUL के हर वीडियो को मेरे भाई देखिए और जुड़े रहिए हमारे साथ, ठीक है। बाकी आपके मन में कोई भी विचार हो, किसी प्रकार की कोई भी बात हो तो वो वीडियो के कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, आपका इंतजार रहेगा। बहुत बहुत धन्यवाद भाई, थैंक यू.